विद्नहर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा प्रभू परमक्रिष्न, वो यहां कैसे है? यह क्या हो रहा है? यह कैसा त्रिष्च दिखाई दे रहा है मुझे? यह दुन्दली स्मितिया कब की है? मुझे अब इनका स्मरण क्यों हो रहा है? विद्नहर्ता प्रथम पूज गनेश जी ने शंक्चून को नारायन अस्तर का प्रेवक करने से रोक कर इस इस विद्न को कुछ समाई के लिए रोक तो दिया किंतो अब वो क्या करेंगे? सावधान हो जाओ पुछ्र, दिवता चल कर रहे हैं तुमसे विद्नहर्ता तुमारी विजय में विद्नूत्पन करने आये हैं वजणन यहां आपका कोई कारे नहीं यह युद्ध मेरे और महादेव के मध्य है आप तो स्वयम कृष्ण तत्व है इसलिए आपको कृष्ण भक्त की विजय में बाधा नहीं बनना चाहिए बाधाएं भी कभी कभी मुक्ती का कारण बनती हैं शंक्चूर विग्न हर्ता, कृष्ण भक्त शंक्चूर के विग्न करता मत बनिये विग्न ये विचार तुम्हारे मन में कहां से आया मैं तो यहां तुम्हें आशिरवाद देने आया हूँ आशिरवाद गणेश उसे वार करने से रोक रहा है जिससे की सूर्यास्त हो जाए और आज युद विराम का समय हो जाए आशिरवाद प्रभू किंतु युद के बीच में ये कैसा आशिरवाद है मैं प्रसन्न हूँ प्रभावित हूँ तुमसे महान कृष्न भगत हो तुम जिसने अपनी कृष्न भगती को ही अपनी शक्ती बना लिया शिव सेना की महापराक्रमी योधाओं को बल से नहीं तो छल से बंदी बना लिया छल नहीं गजानन, युक्ती कहते हैं उसे हाँ, छल को ही युक्ती कहते हो तुम सब ही यही असुरों की परंपरा है और ये भी तुम असुरों की मान्यता है कि युद्ध में सब उचित है, ना कोई नियम है और ना कोई मर्यादा गणपती कजानन शंक चूर युद्ध के वैदिक नियमों को जानता भी है और उसका पालन भी करता है मैंने किसी भी नियम का उलंगन नहीं किया मुझे व्यर्तुल जाने की युक्ति मत कीजिए, युद्ध करने दीचिए मुझे, उसमें बाधा उपनबत कीजिए आप इतने समझदार होकर भी ना समझों की भाती व्यवहार कर रहे हो आशिर्वात कभी किसी के लिए बाधा नहीं बनता, वो तो मार्ग को स्तुलब बना देता है मेरा आशिर्वात तुम्हें नियम भंग करने से बचाएगा अन्यथा तुम्हारी विजय भी हुई, तो वो भी पराजय के समान ही होगी मैं समझा नहीं प्रभू, मैंने कहा ना, मैं युद्ध के किसी भी नियम का उलंगन नहीं कर रहा हूँ अच्छा, तो पश्टिम दिशा में देखो शंक्चूत, सूर्य देव अस्त हो चुके हैं और वैदिक नियमों के अनुसार, ये युद्ध विराम का संकेत है गणेश की बुद्धी और युक्ति के समक्ष कोई दिखी नहीं सकता है नहीं पुत्र, रुको मत, गणेश जी की चतुराई में मत उल्चो तुम्हें वार करने के लिए तुम्हारा समय व्यर्थ कराया जा रहा है जो अनुचित है, वो मत करो शंकचूत जुकालो अपना अस्त्र, युद्ध अभी समाक्ष नहीं हुआ, बस आज के युद्ध का अंतु हुआ है भस्पा सुरोईया त्रिपुरा सुर्थ, सबका अंत, युक्ति सही किया गया था अन्य था इन में से किसी कभी मत, संभब नहीं था अपने वार को कल पर मत छोड़ो, संभब है, कल तुमें इसका अफसर ही ना मिले शंकचूर, इस युद्ध में तुमने कोई नियम अभी तक भंग नहीं किया, तो अभी मत करो पुत्र, नियम, मर्यादा सब व्यार्थ है, विजय प्राप्त होई तो सब उचित हो जाता है, अन्य था सब अनुचित, इसलिए विजय प्राप्ति के लिए जो करना है, अभी करो नियमों को भंग करना तो किसी भी असूर के लिए साधारन बात है, किन्तु श्री परम्तृष्ण का कोई भक्त, ऐसी भयंकर भूल कैसे कर सकता है, सूर्यास्त के बाद नारायन अस्त्र का प्रयोग, सर्वता अनुचित है ये, तुमने ऐसा किया, तो दिखकार है तुम्हे मिथ्या है तुम्हारी भक्ती, सोचो शंकचूर, अपने आराध्य का अपमान कर एक असूर की भाती कर्म करना चाहते हो, या भक्त बनकर मर्यादा का पालन करते हुए, अपने आराध्य का मान रखना चाहते हो, अब ये तुम पर निर्भर है ये क्या कर दिया तुमने पुत्र, विगन हर्ता को, तुमने विगन कर्ता क्यों बनने दिया आज तो श्रिष्टी पर छाया, ये महा संकट गणेश के कारण टल गया, शंक चूड पीछे हट गया नाराया, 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 नाराया प्रभू, आब ऐसे निश्चिंत है, कैसे? आज ना सही, लेकिन शंकचूड कल भी तो वार कर सकता है नारानस्त्रस इसका तो एक ही उपार है मा, इससे पहले की शंकचूड आकरमन करे पिताश्री स्वायम अपने वार से उस शंख चूड के साथ साथ इस युद्ध का भी अंत कर दे नहीं भ्राता उसका कोई लाब नहीं होगा क्यूंकि उसकी सुरक्षा के लिए शंख चूड को प्राप्त है कृशन कवच कृशन कवच तो इसी लिए आपने उस परवार नहीं किया था पिताश्री हाँ पुत्रकारतिके मैं किसी भी स्थिति में कृशन कवच परवार नहीं कर सकता तब तो हमें वो कृशन कवच उससे दूर करने की युक्ति सोचनी चाहिए कृशन कवच ही नहीं उसके साथ असुर शंख चूड को एक और कवच प्राप्त है ऐसा कवच जिसे ना कोई भेट सकता है ना ही शंख चूड से छीन सकता है वो कवच जिससे उससे कोई दूर नहीं कर सकता और वो है उनकी पत्नी देवी तुलसी के अनुपम प्रेम अपने पती के प्रती उनकी निष्ठा और उनका समर्पन अर्थात उनके पती व्रत का कवच ओम नमो भगवते वासु देवाय कृष्णाई नमो नमा। पिताश्री, मैं अपने कारण तुल्सी को इतनी पीडा में नहीं देख सकता मुझे उसे उसके तब से उठा देना चाहिए नहीं पुत्र, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे क्योंकि वो तो अपने तब से तभी उठना चाहेगी जब तुम इस युद में विजय होकर वापस लोटोगे जब तक मेरा पती व्रत सुरक्षित है उसकी शक्ती सुरक्षित है कैसा भी संकत क्यों आज़ा भायंकर से भायंकर बवंडर ही क्यों आज़ा मैं आपके इस विजह दीपक को कदाप में पुष्टे दो अश्चरे है दीपक में घ्रित नहीं फिर भी उसकी जोती स्थिर है आप सभी ने उस पर इतने आक्रमन किये किन्तु वो सुरक्षित रहा क्योंकि उसका एक मात्र कारण है देवी तुलसी का पती व्रत सत्य है देवी तुलसी की तपोशक्ती ने ही मुझे रुका मुझे आभास कराए कि मैं कृष्ण कवच पर ही प्रहार करने वाला था तुलसी के कारण ही मैंने समय पर कृष्ण कवच को क्रियानमित किया अन्य था प्रभू महादेव का वार मुझ पर अवश्य होता तब मैं तब मैं कदापी सुरक्षित नहीं रहता किन्तु सत्य तो ये है कि उसकी शक्ति नहीं मुझे महादेव का सामना करने के लिए आत्म विश्वास दिया जब तक शंक चूड को ऐसे अनुपम स्ने ऐसी निष्ठा ऐसे पतीवरत की शक्ति प्राप्त है वो तो तृदेवों के सामने भी अजय रहेगा स्वयम देवाधी देव महादेव उसको पराजित नहीं कर सकेंगे कल इस युद में स्वयम देवाधी देव होंगे मेरे सामने किन्तु फिर भी मैं आजे और अमर रहूँगा क्योंकि तुलसी के पतीवरत की शक्ति मेरे साथ रहेगी किन्तु अन्य मर्यादाओं से बंधी होने के कारण आप क्रिश्न का बच पर तो प्रहार करेंगे नहीं और देवी दुलसी के पातीवरती के सम्मान में आप उस शंक चूड का अंत भी नहीं करेंगे तो फिर ये अधूरा युद क्यों पताश्री युद आरम हो जाए तो युदा का पीछे मुड़ना उसकी पराजे का सुचक होता है देव सेनपती इसलिए युद भूमी में मेरा जाना आनिवारी है और पतिवरत की शक्ति के विरुद अस्तर पर हार ना करना मेरी विवश्टा इसलिए में देवी तूलसी के पवित्र प्रेम और पतिवरत पर आज नहीं आने दूँगा कल में युद का धर मवश्य निभाऊंगा अस्तर ठाऊंगा किन्तो अपने वार से देवी तूलसी के पतिवरत को भंग नहीं होने दूँगा तूलसी मैं अब तुम्हें इस कष्ट में नहीं रहने दूँगा कल युद्ध भूमी में प्रवेश करते ही नरायन अस्तर का प्रयोक कर इस युद्ध के साथ तुम्हारे कष्ट का भी अंद करूँगा किन्त पुत्र तुम्हारे लिए विग्न हर्ता अब विग्न करता बन चुके हैं कदाचित अब तुम्हारे लिए इतना सरल नहीं रहा ये युद्ध क्यूंकि वो नरायन के अस्तर के वार का तोड़ ढूड़ कर तुम्हारे विजय में विग्न उत्पन कर सकते हैं शंक चूर उसकी युक्ति भी ढून लेगा वो जो करने वाला है उसका कोई तोड मेरे पास भी नहीं विग्न हरता होने पर भी मेरे पास ऐसा कोई उपाय नहीं कि मैं इस विग्न को हर सकूँ स्वयम विग्न हरता गणेश विग्न हरने की युक्ति ना सोच सके कठिन परिस्तिती में ही पुत्र, वो धिमान की बुद्धी की वास्तविक परीक्षा होती है वो अंदकार में भी प्रकाश की एक किरन को ढूंड ही लेता है और मुझे पून विश्वास है पुत्र, तुम इसका भी कोई उपाई ढूंड ही लोगे हाँ पुत्र, भोर होने तक तुम्हें अवश्य ही कुछ ना कुछ सूज ही जाएगा मैं आपके विश्वास पर खराव तरने का प्रयास करूंगा तब तक आप सभी विश्राम कीजिए प्रणाम माता, प्रणाम भ्राता वो विग्न हर्ता, गनेश है पुत्र वो इतने सरलता से अपने असफलता सुईकार नहीं करेंगे तुल्सी के पती वरत की शक्ती के आगे उनकी सभी युक्तियां विफल होंगी ओम नमो भग्वते वासु देवाई, क्रिश्नाई नमो नमा ऐसे अद्बुत पती वरत का कोई तोड़ नहीं इस संकट को दूर करने के लिए सभी मुझसे ही आस लगाए हुए हैं पून विश्वास है तुम इसका भी कोई उपाई ढून ही लोगा और होने तक तुम्हे अवश्य ही कुछ ना कुछ सूजी जाएगा अर्थात जब तक देवी तुलसी का पती वरत सुरक्षित है संसार की सुरक्षा का कोई उपाई सफल नहीं होगा शंक चूर का वद संभव नहीं होगा ओम नमो भगवते वासु देवाई कृष्णाई नमो नम नहीं नहीं मैं तो ऐसे समाधान की कलपना भी नहीं कर सकता आपको एक असुर की पत्नी बन पूर्ण श्रद्धा से पती वरत धर्म का पालन करना होगा और इसके भी पूर्व अपने भूल को सुधारने के लिए आपको अपने अपूर्ण तब को संपन करना होगा मैंने उनको जो सुझाव दिया था वो तो उसी पर टिकी हैं अपने पती वरत धर्म का पूर्ण श्रद्धा और निष्ठा से पालन कर रही हैं इसलिए यही एक मात्र समाधान नहीं हो सकता प्रणाम प्रभू अब इस समस्या का एक ही समाधान है शंग्चूर से कृष्ण कवच लोटाना और देवी तुलसी के पती वरत के कवच का भंग होना गणेश तुमने देवी तुलसी को जो वर्दान दिया था उसके पून होने का समय अब अब आगया है शीग्राप का जन्म एक दिव्य पौधे के रूप में होगा जिसका नाम भी तुलसी ही होगा आप इस दिव्य पौधे के रूप में प्रभू श्री कृष्ण के शाली ग्राम रूप की अर्धांगनी बनने का सौभागे प्राप्त करेंगी उन्हें अब शीग्रे तिव्य तुलसी पौधे के रूप में प्रकट होना है किन्तु ऐसा तभी होगा जब देवी तुलसी का पतीवरत भंग होगा और इस कार्जे को आप संपन करेंगे नारायान किन्तु एक कार्जे तुम्हें भी करना है गणेश और इसका माध्यम आपको ही बनना होगा नारायान हे महागन आदिपति आप ये मुझे कैसी दूविदा में डाल रहे हैं एक भक्त से उसके वर्दान में मिले कवच को लोटाने को कह रहे हैं और दूसरे भक्त से उसके पतीवरत के कवच को भेदने को कह रहे हैं ऐसा करने के लिए मुझे एक भक्त के साथ पाप और दूसरे भक्त के साथ चल करना होगा ये में कैसे करूँंगा महागनाधिपती शंग चूडल ने भुरे कर्म किये है इसलिए उससे उसका कवच लोटाना भले ही उसके कर्मों का फल माना जाए कि तु प्रभू, देवी तुलसी के साथ तो ये अन्याय होगा ये मैं कैसे करूँ प्रभू, देवी तुलसी ने एक जन नहीं, अपित्तु दो जन्मों में मेरी ही तपस्या की है, मेरे ही प्रती समर्पित रही, फिर भी मुझे नहीं पा सके, पर अब मैं उसे इतना बड़ा दंड कैसे दे दूँ, ये मैं कैसे करूँगा महागन आदिपत हाँ प्रभू, देवी तुलसी तो पूर्ण श्रद्धा के साथ अपना कर्तव्य निभा रही है, पवित्रता के साथ अपने पती व्रधर्म का पालन कर रही है, फिर ये उनके प्रती अन्याय और दंड समा नहीं होगा इस अन्याय में न्याय छपा है, कभी कभी दंड प्रत्यक्ष रूप में कठोर प्रतीत होता है, किन्तु उस दंड में उसके प्रतीत न्याय होता है, जैसे व्रिक्ष की आयू पूर्ण होने पर उसे जड़ से काट दिया जाता है, किन्तु उसके कास्ट को विभिन्म कारिय के लिए प्रयोग में लाया जाता है यही उस व्रिक्ष की जीवन की साथता है इसी प्रकार कत्येक तब का परिणाम वर्दान नहीं होता तब का फल भिन रूम से भी आता है क्योंकि सत्य तो यह है कि विधाता कभी कभी छोटा कष्ट दे कर बड़े कष्ट हर लेता है किन्तु प्रभू देवी तुलसी के पाती व्रत्य में ही उनके प्रान है यदि वो अपने इस धर्म का पालन ना कर सकी तो ये उनके लिए मृत्यू से कम नहीं होगा और वो मृत्यू उसके लिए वर्दान बनेगी उसके जीवन के लक्ष के निकट ले जाएगी क्योंकि उसे तो दिव्वेतुलसी पौधा बनकर फिर से जन्म लेना है जिस सम्मान से वो अब तक वंचित रही उसे प्राप्त करेगी यह उनके लक्ष प्राप्ती की चढ़ाई का अंतिन भाग है उनके कठिनाईयों भरे मार्ग का चरम है किन्तु प्रभू यह कौन उसका विचार भी मैं कर चुका हूं यह भक्त और भगवान के संबंद का विशे है इसलिए उसके इस अनन्त सम्मान का मार्ग होने का यह दायत्व श्रीहरी नारायान का ही है किन्तु एक कांच्रे तुम्हे भी करना है गणेश कल युद आरंभ होने पर शंग चूड नारायन अस्त्र का प्रयोग करने का प्रयास करेगा किन्तु तुम्हे उसे ऐसा करने से रोखना होगा जिससे नारायन को अपने करतव्य निभाने का पर्याप समय प्राप्थो सफल्भव कभी कभी भक्तों के उद्धार के लिए भगवान को अपना हृते कठोर कर पाशान बनना पड़ता है किन्तु यही एक मात्र उपाए होता है भक्तों के जीवन को एक नवीन पर्थ देने का प्रभू आपके नेत्रों में अश्रू क्यों प्रभू ऐसा क्या घटित होना वाला है जिसने आपके नेत्रों में अश्रू चलका दिये नियती ने जो रचा है जिसकी योजना वो इतने लंबे समय से बना रही है जिसके लिए सभी योग उत्पन हो रहे है जिसके लिए नियती ने इतनी घटनाओं का चक्र बुना है अब भगवान की परिक्षा का समय आ गया है देवर्शे अब तुलसी पॉधे के आगमन का पत स्वयम नारायन को ही खोलना होगा जो उनके लिए अत्यंत कश्टकारी होगा हे प्रभूश्री हरी नारायन मुझे आशीश दीजिए कि आज का दिन मेरे जीवन का महानतम दिन हो अवश्य होगा आज का दिन आपके लिए महान ही होगा महराज शंक्चू किन्तु ये भी सत्य है कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है प्रणाम ब्रह्मन देव आपके इन शुब्र वचनों के लिए आपके इस आशिरवात के लिए आप मुझसे क्या चाहते हैं जो चाहे मांग लीजिए ये कृष्न भक्त शंक्चूड अवश्य देगा वचन देकर उसमें बंद जाएं उससे पहले एक बार और विचार कर लीजिए महाराज शंक्चूड मैं आपके दर्शन कर रहा हूँ तो मुझे ऐसा आभास हो रहा है जैसे मेरे प्रभू ही मेरे सामने हो और मेरा जो भी है उस पर सर्वर पथम मेरे प्रभू का ही अधिकार है इसलिए मुझे आपको कुछ देने का वचन देने से पहले उनर विचार करने की आवशक्ता नहीं है मांगी एप्राहमन देपता आप जो भी कहेंगे आपको आवश्य देगा शंक्चूड तब मुझे वो दो जो तुम्हारा नहीं है वो जो तुम्हें वर्दान में मिला है वो जो आपको मेरा कृष्ण कवच चाहिए मुझे कोई संकोच नहीं मैं आपको कृष्ण कवच देने के लिए प्रस्तूत है किन्तू बस आप अपने वास्तिविक रूप में मुझे दर्शन देजीजे और मांगीजे अपना कृष्ण कवए कवए मैं धन्य हुआ प्रभू किन्तू आपका ये कृष्ण भक्त जिस रूप में आपको पूचता रहा है उस रूप में भी दर्शन देकर मुझे कृतार्थ कीजिए मुझे अपना कृष्ण कवच्ट देकर मुझे अपना कृष्ण कवच्ट देकर अपना कृष्ण कवच्ट देकर मुझे अपना कृष्ण कवच्ट देकर मुझे अपना का अपना कृष्ण कवच्ट देकर मुझे पक्ति चरिजर के लावाटाओाई टाराओादा एके लावाटाई ये लिशे प्रभाव मैंने आपकी आग्या का पालं किया वैसे भी मुझ जैसा पतप्रष्ट इस कवच के योगिन नहीं है महादेव ने इस कवच का मान ढखते हुए मुझ पर वार नहीं किया किन्तु मैंने मैंने क्या किया केवल उमपर प्रहार ना ही ये धर्मोचित है और ना ही युद्ध की मर्यादा इसलिए आप ये कवच ले लिजिए तभी युद्ध समानता के साथ होगा प्रभू मैं असुर हूँ मेरे लिए नियुमों का कोई अर्थ नहीं है किन्तु आपके भक्त को तो आपके द्वारस्थापित नियुमों का पालन तो करना ही चाहिए स्वयम आपके आरात्य देव अधी देव महादेव को सम्मोहित करना उन पर वार करना आपके नियुमों के स्वयम स्वयम आपके विरुद होगा जो मैं कदापी नहीं करना चाहता इसलिए संकोच मत कीजिये प्रभू निसंकोच ये कवच ले लीजिये किन्तू प्रभू महादेव के सामने ठिके रहने की शक्ती अब भी मुझ में है लीचे प्रभू इस इस दिव्यक्रिष्ण कवच को अचको आप ले लीजिये प्रभू मैंने कवच अवश्यक होया है किन्तू मेरा वास्तिविक कवच मेरी तुलसी और उसका पती व्रत अब भी मेरे साथ है जिसे कोई नहीं चीन सकता कोई नहीं ओम नमो भग्वते वासू देवाई क्रिष्णाय नमो नमा क्रिष्णाय मेरा उसका उन्हें क्रिष्णाय मेरा वास्तिविक कवच इन सभी के लोटने का अर्थ है कि प्रभू नारायन ने कृष्ण कवच पुना प्राप्त कर लिया है मुझे पूर्ण विश्वास था अनुज गनेश कि तुम कोई ना कोई समाधान अवश्च्छ हों लोगे असर शंख चूड़ अब अपने देव्य कृष्ण का बद से दुस्तरक्षित नहीं है आम नमो बग्वादेवा सुधेवाय नमा आम नमो बग्वादेवा सुधेवाय नमा शंक्चुन्द तुमने आज मुझे अपना कवच लोटा कर बहुत बड़ा त्याक किया है इसलिए मैं तुम्हें अपारबल और सामर्थ्य का आशीश देता हूँ आशीश देता है वही प्रेम शक्तिशाली होता है जिसमें शुद्धता हो और ऐसे प्रेम की शक्ती का सम्मान स्वयम इश्वर भी करते है प्रेम की शक्तिशाली होता है आशीश देस्वर प्रेम की शक्तिशाली होता है यह बडित वब मैं शक्तिशा गिवर प्रेम कीश्पता है